हेलो दोस्तो मेरा नाम है राजपुसर पराज और आप देख रहे हैं सिफ्टाइक तो दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा कि नोक्या कंपणी की वो 6 वज़ा जिस 6 वज़ा के कारण नोक्या कंपणी आज बिलकुल खत्म हो चुकिल है बिलकुल बरबाद हो चुके अपनी जीद की वज़ासे कह लीजिए या किसी भी वज़ासे कह लीजिए Nokia company की वो 6 वज़ाँ बताऊंगा आपको किस आज बिलकुल Nokia का नाम निसान खतम हो चुका है अगर फ्रैस्ट बैक की बात करें तो नोकिया के नाम से मोबाईल जाना जाता तो चिर्फ एक ब्रैंड ऐसा था जो पूरी दुनिया पर राज कर रहा था तो अचानक से क्या हुआ इतनी बड़ी कंपनी होने के बावजूद क्या वज़ा रही जो आज बिलकुल उसका नाम निसान ही खतम हो गया तो शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे चैनल सब्सक्राइब कर ले और वीडियो लाइक कर ले और बैल आइकन दवाना बिलकुल भी ना बूले जिससे हमारी फूचर में वीडियो की नोटिफेकेशन आप तक सीधे पहुंच जाए और कमेंट्स करना ना बूले और अगर कोई प्रोब्लम है तो आप नीचे कमेंट करके में से कोई भी कोश्चन पूस्ट सकते हैं मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो नंबर एक ओवर कॉंफिडेंस और जिद्ध नोक्या एंड्रोइड बेंड वागन का फायदा उठाने में वीफल रहा जब मोबाइल फोन निर्माता अपने स्मार्ट फोन को बहतर बनाने और काम करने में वैस्त थे तो नोक्या जिद्ध बना रहा सैमसंग ने जल्द ही अपने एंड्रोइड आधारित फोन की रेंज लॉंज की जो की काफी किफायती और उप्योग करता के अनुकूल थे नोक्या का मैनेजमेंट इस धाना के तैत था कि लोग टच स्क्रीन फोन स्विकार नहीं करेंगे और कुर्टी की पैडल ल अपनाना चाहता था इसी कारण कमपनी को मुक्सान के रास्ते जाना पड़ा नंबर दो माइक्रोसोफ्ट के साथ डील नोक्या की विफलता का एक अन्य कारण माइक्रोसोफ्ट के साथ गलत समय पर सोदा था कमपनी ने खुद को माइक्रोसोफ्ट को ऐसे समय में बैश दिया जब सोफ्ट्वेर दिगजे गाटें से भरा था नोक्या इस दोरान अपने सेल्स से कुछ हासिल नहीं कर पाया और उस दोरान एपल और सैमसंग लगतार अपने प्रोडक्ट्स में इनोवेशन और टेक्निकल विकास ला रहे थे नोक्या को बाजार में अपनी स्पीड बढ़ाने में काफी समय लग चुका था और मार्किट भी पूरी तरह बदल चुका था माइक्रोसोफ्ट द्वारा नोक्या का अधी ग्रहन सबसे बड़ी भूलों में से एक माना जाता है और दोनों साइड को इससे कोई भी फायदा नहीं हुआ नमबर तीन मार्केटिंग रननीती में पूरी तरह फैल हुई कमपनी आमतोर पर खराब मार्केटिंग रननीती के कारण एक स्टार्ट अप विफल हो जाता है और नोक्या के साथ भी ऐसा ही हुआ कमपनी ने अमबरेला ब्रेंडिंग के एसेफल रननीती को फोलो किया एपल पहली कमपनी थी जिसने सबसे उपर आइफोन के साथ अमबरेला ब्रेंडिंग मोडल लागू किया था नोक्या साल दर साल यही करता रहा और इस भी सैमसंग ने गेलक्सी सीरीज को लौच कर नोक्या को पूरी तरह नीचे इरा दिया पिछले कुछ वर्सों में नोक्या द्वारा बनाया गया उपयोग करता का विश्वास धीरे धीरे कम होता जा रहा था कम्पनी अपनी विक्री और डिस्ट्रीब्यूशन में थड में अक्सम थी इस गडबडी को देखते हुए नोकिया ने कुछ आकर सक हाड़वेर और सोफ़वेर इनोवेशन के साथ आने का फैसला किया हाला कि ये पहले से ही नोकिया के परती ध्विंदियोग द्वारा जारी किये गए थे नोकिया की मार्केटिंग और विवत्रन रन नीतियों में विफलता ने मोबाइल उद्योग से इसके एक्जिट होने में मैतरपूर्ण भूमी का निभाई नमबर चार इंडरस्टी के साथ नहीं पकड़ पाया रफतार नोकिया कभी भी बदलती तकनिक और ट्रेंड के साथ तालमेल नहीं बिठा पाया नोकिया हमेशा अपने हार्वेर के लिए परचित था और उसने अपने सोफ्टेर लाइन अप पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया इससे में कमपनी कभी भी अपने फोन के टेक्नोलोजी में बदलाव नहीं ला पाई उस दोरान कमपनी को व्यापार को मोडने की जरूरत थी लेकिन जब तक नोकिया को इस बात का एहसास हुआ था तब तक बहुत देर हो चुकी थी शुरुआती पहल करने वालों में से होने के बजाए नोकिया ने तब तेजी दिखाई लेकिन तब तक हर बड़ा मार ब्रेंड मार्किट में कुछ बहतर फोन लाउंच कर चुका था नमबर पाँच ब्रेंड वैल्यू को किया नजर अंदाज नोकिया ने अपनी ब्रेंड वैल्यू को कम करके आका कमपनी का मानना था कि उसके स्मार्ट फोन के देर से लाउंच होने के बाद भी लोग नोकिया दोरा निर्मित फोन को स्टोर करने और खरीदने के लिए उमडेंगे लोग आज भी सोचते हैं कि नोकिया कुछ कमाल करेगा और अपने सोफ्टेर में बदलाओ करेगा कमपनी एक बार भी मार्किट पर राज करेगी हाला कि यह सच्चा इससे बहुत दूर है जैसा कि आज देखा भी जासता है कि कमपनी अपने सोफ्टेर सिस्टम के साथ फस गई है जिसे कई बग सामने आए हैं नोकिया को लगा कि इसका पिछला गोरव किसी भी तरह की परशानी को कम करने में मदद करेगा दुर्भाग्ये से चीजे उस तरह से नहीं चली प्रोडक्ट में इनोवेशन की कमी नोकिया ने कभी भी अपने प्रोडक्ट में नई टेकनोलोजी को पेश नहीं किया एक तरफ सैमसंग और एपल जहां लगातार कुछ नया करने में लगे थे तो वही नोकिया ने उस तोरान सभी बड़ी कलती अपने विंडोज फोन लोंच करके की नोकिया लूमिया सरंग खला एक छलांग शुरुआत उपाए थी लेकिन वैब भी इनोवेशन की कमी के कारण डै गई कमपनी के बेहद धी में फोन और खराब फीचर ने इसे और बरबाद कर दिया 4G के जमाने में नोकिया के पास 3G फोन भी नहीं था नोकिया भी आसा सरंग खला के साथ आया था कि लेकिन तब तक यह खेल खत्म हो चुगा था गलत फैसलो और जोखिम से बचने के कारण मोबाईल दिगज का पतन हुआ नोकिया ने नवी नतम टक्निक को अपनाने से प्रहेज किया नोकिया की विफलता एक केस इस्टडी बन गई जिसने कई कमपनियों को अलग अलग तरह की सीख दी एक समय में दिगज मोबाईल कमपनी कहे जाने वाली नोकिया साल 2013 तक सब कुछ खो चुकी थी नोकिया में लिडर्शिप और गाइडेंस की भारी कमी थी तो दोस्तों ये थी वो 6 वज़ा जह 6 कारण जिस वज़ा से नोकिया कमपनी आज बिलकुल खत्म है और ये उसका घमंड ही था या कुछ ऐसे कह लिजिए या उसकी जित थी जिस वज़ा से आज नोकिया का नाम ही खत्म हो गया जो पूरी दुनिया में चलने वाली कमपनी पहले नोकिया के नाम से मोबाईल जाना जाता था और मोबाइल के नाम से नोक्या ही जाना जाता था और वो आज बिलकुल खत्म हो गई तो यही उसका घमन कह लीजिए या जित कह लीजिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर दीजिए मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जेहिन